हाय फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारी क्लास का सैंतीसवां दिन है। आज की वीडियो में हम सीखेंगे अम्ब्रेला ड्रेस बनाना, जिसके लिए ढाई मीटर कपड़ा लिया है। सबसे पहले पेपर पे बताएंगे हम आपको। तो पेपर की ये लंबाई है और ये पेपर की चौड़ाई है, ठीक है। अभी क्या करना है, पेपर को डबल फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से। ये सिर्फ अब मैं आपको आइडिया दे रही हूँ कि आपको ऐसे करना है, बाकी हमें सारी ड्राफ्टिंग कपड़े पे ही करनी है, बस आपको थोड़ा सा आइडिया दे रही हूँ। अब इसके चार कोने हैं, कोई भी कोना उठा के और इस तरीके से मिलाएंगे इसको। ये देखिए ऐसे हमने तिकोना मिलाया इसको, आप देख सकती हैं। अब ये हम कपड़े पे कर लेते हैं। तो कपड़े पे सबसे पहले हम अपने टॉप पार्ट के लिए कपड़ा निकालेंगे। ढाई मीटर कपड़ा है और ये जो हमारा रियोन का कपड़ा होता है ये वो वाला कपड़ा है, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, कपड़े को ऐसे डबल फोल्ड करेंगे, ठीक है। अगर आप हेल्दी हैं तो आपको ऐसे मोड़ के निकालना होगा कपड़ा, लेकिन मेरा इसमें से आ, मैं कम निकालूंगी तो मेरा लंबाई वाली साइड से ही निकल जाएगा। वैसे भी ढाई मीटर ही है, तो अगर आप हेल्दी हैं तो आप तीन मीटर या साढ़े तीन मीटर लें। अब यहाँ से लंबाई देख लेते हैं, जैसे चौदह की तैयार रखेंगे तो साढ़े पंद्रह इंच पे हम ऐसे निशान लगा के और इस कपड़े को मैं यहाँ से पहले अलग कर दूँगी, तभी आपको समझ में आएगी पूरी ड्राफ्टिंग। तो यहाँ से पहले मैं इसको अलग कर लेती हूँ। तो देखिए मैंने पहले इस कपड़े को अलग कर लिया है, बाकी के कपड़े को मैं साइड में बचा दूँगी। अभी आप देख सकती हैं ये मेरे पास एक पीस आ चुका है, ये खुली वाली साइड है और बंद वाली साइड मेरी साइड है। ये देखिए अब हमने इसको चार तह में बिछा लिया, आपको भी सेम ऐसे ही बिछाना है, ठीक है। चार तह में बिछा लिया है। अगर आप हेल्दी हैं तो आपको ज़्यादा कपड़ा लेना पड़ेगा चौड़ाई वाली साइड से। लंबाई जैसे मैंने आपको बता दी है साढ़े पंद्रह इंच है, चौदह इंच तैयार रहेगी। अब यहाँ से हम तीरा ले लेते हैं, इसमें हम बॉट नेक बनाएंगे तो हम सात इंच पे इसका तीरा लेंगे। अगर आप बड़ा गला बना रही हैं तो आप इसमें तीरा कम लें, पाँच छः के बराबर। अभी हम यहाँ से आर्म होल ले लेते हैं साढ़े छः इंच पे। ये छत्तीस चेस्ट का हम बना रहे हैं और यहाँ से छाती का चौथा हिस्सा और उसमें दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन। तो यहाँ पे छत्तीस साइज है तो उसका हम नौ निकालेंगे और नौ में हमने दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन उसी में ले लिया है। टोटल हमने ग्यारह इंच लिया है कपड़ा। अब हम यहाँ से भी कमर का चौथा हिस्सा और उसमें भी दो इंच ज़्यादा, कमर सत्ताईस है तो उसका सात आता है तो उसमें भी हमने दो इंच, तो हमने यहाँ से नौ इंच लिया है। और इन दोनों पॉइंट को हम इस तरीके से मिला देंगे, ठीक है। अब यहाँ से डेढ़ इंच पे दे लेंगे हम बैक के लिए गोलाई ऐसे, और एक इंच पे दे लेंगे फ्रंट के लिए गोलाई यहाँ से। ये देखिए ये मैंने फ्रंट के लिए दे ली और जैसे ड्राफ्टिंग की है ऐसे ही हमें इसकी कटिंग कर देनी है। एग्जैक्ट कुछ भी नहीं करना है। हाफ इंच का तीरा यहाँ से डाउन कर देंगे इस तरीके से।
और बस इसको ऐसे ही कटिंग करके जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है और फ्रंट के आर्म होल वगैरह, गला हम इसका बुकरम पे बनाएंगे। तो आपको ध्यान रखना है, खुली वाली साइड को आर्म होल लगते हैं, बंद वाली साइड को गला लगता है। ये चीज़ों का ध्यान रखिए, कभी भी कपड़ा ख़राब नहीं होगा। चार तह में कपड़ा रखना है। अब कटिंग कर लेते हैं इसकी पूरे की हम ऐसे ही। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने कटिंग कर दी है। मैंने फ्रंट आर्म होल की भी कटिंग करके अलग कर दिया है जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था। ठीक है, यहाँ से थोड़ी सी वीडियो शूट नहीं हुई है, उसके लिए सॉरी। तो यहाँ से हमने पूरे दो पार्ट निकाल दिए हैं। ये देखिए, ये हमने छत्तीस के अकॉर्डिंग निकाले हैं। अगर आप हेल्दी हैं तो आपको कपड़ा ज़्यादा लेना पड़ेगा, चालीस हैं तो आपको बारह इंच कपड़ा लेना पड़ेगा मार्जिन लगा के। तो इसलिए हमें सिर्फ ग्यारह इंच कपड़ा चाहिए था, तो हमारा ग्यारह इंच लंबाई में ही बैठ गया था। अभी जो हमारा बचा हुआ फैब्रिक है, स्लीव्स हमारी बचे हुए फैब्रिक से निकलेंगी। तो पहले हम घेरा निकालते हैं। तो घेरे के लिए हमें किस तरीके से कपड़े को रखना होगा, यहाँ से आपको बहुत ध्यान देने वाली चीज़ करनी है, मतलब बहुत ध्यान देना है यहाँ से आपको, क्योंकि हम किस तरीके से रख रहे हैं। देखिए अभी हमने कपड़े को कैसे किया, अभी हमने दो तह में अच्छे से बिछा लेना है कपड़े को। तो आप देख सकती हैं मैंने कपड़े को दो तह में बिछा लिया है। लंबाई है कपड़े की, ये कपड़े की चौड़ाई है, और एक आपको बंद की साइड मिलेंगी, तीन आपको ओपन साइड मिलेंगी। तो अभी देखिए डबल फोल्ड में है। अभी हम क्या करेंगे, ये कोना उठाएंगे। देखिए जो मेरा हाथ में है ये कोना उठा के और ऐसे हम मिला देंगे। आप पेपर पे प्रैक्टिस करिएगा, फर्स्ट टाइम आप कपड़े पे मत बनाइएगा। तो यहाँ से हम इस तरीके से रख रहे हैं। तो अभी आपको देखिए कमर का मेजरमेंट निकालने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, हमारा जो टॉप पार्ट है उसी से हम पूरा कटिंग करके दिखाएंगे। तो यहाँ से हमने कमर वाली साइड से, मैं आपको जब कटिंग करूँगी तो अच्छे से समझाऊंगी। आप ये मत, प्लीज़ ये मत कहना कि आपने कमर वाला साइड नहीं दिखाया है, आप टेंशन मत लो। यहाँ से इसकी लंबाई बैठ रही है इकतीस इंच, ठीक है, यहाँ से इकतीस इंच बैठ रही है। तो हम पहले वो कमर का मैंने टॉप पार्ट रख के और एक निशान लगा लिया था, लेकिन आज थोड़ी सी गड़बड़ हो गई हमारी वीडियो में, उसके लिए हम सॉरी बोलते हैं आपसे, क्योंकि कुछ कुछ जगह से पता नहीं आज क्या हुआ कैमरे में, कुछ कुछ जगह से वीडियो शूट नहीं हो पाई है। हमने पूरी पूरी वीडियो शूट की है, हम गलती नहीं करते, फिर भी कहीं ना कहीं से आज गड़बड़ हुई है। तो देखिए हमने पूरा ऐसे इकतीस इकतीस इंच पे पूरे में निशान लगाने, कोई भी पार्ट आपका छोटा बड़ा नहीं होना चाहिए। अगर आपने निशान इकतीस पे या उससे आगे पीछे लगा दिया तो आपका ऊंचा नीचा हो जाएगा। ध्यान रखें कमर वाली साइड से इंच टेप को रखें और सभी डॉटों को इस तरीके से जैसे मैं मिला रही हूँ एक दूसरे से मिला देना है। देखिए एक भी डॉट आपका आगे पीछे नहीं होना चाहिए, इस तरीके से मिलाएंगे। कभी भी आपका गाउन हो चाहे घेरा वो कुछ भी हो, मतलब अम्ब्रेला हो, उस कभी भी आपका छोटा नहीं होगा। तो हमने देखिए निशान लगा लिया। अब मैं आपको समझाऊंगी टॉप पार्ट वाला कि हमें किस तरीके से रख के उसका चौथा हिस्सा निकालना है। बचे हुए फैब्रिक से बाजू निकालेंगे तो आपको मैं थोड़ा सा कटिंग करके ही दिखाऊंगी।
कि मैंने किस तरीके से रखा था। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपना टॉप पार्ट रखा, फ्रंट वाला, फ्रंट बैक जो भी रखना है वो रख लीजिए, और बस मैंने उसी को रख के और ऐसे निशान लगा दिया। फिर उसके बाद में मैंने लंबाई ली, और लंबाई हमेशा आपको सीधी वाली साइड से लेनी होती है, जहाँ से मैंने नीला निशान लगाया हुआ है। ये देखिए, इसी को रख के बस कटिंग कर दिया। सेम आपको किसी भी साइज़ में ऐसे ही करना है, ये नहीं कि आपको छत्तीस में ही करना है, किसी भी साइज़ में आप इसी तरीके से निकालेंगे अमरेला टॉप पार्ट या कुछ भी, तो आपका हमेशा परफेक्ट बैठेगा। अब हम नीचे से इसके अपने घेरे की कटिंग कर लेते हैं। घेरा इसमें से काफ़ी अच्छा खासा निकलेगा। आप देख ही रहे हैं, उसी निशान के ऊपर मुझे कटिंग करनी है जो मैंने लगाया था। तो देखिए, कभी भी आपको लंबाई इस वाली साइड से नहीं लेनी है, लंबाई आपको जहाँ से मैंने ये नीला निशान लगाया हुआ है यहाँ से लेनी होती है, क्योंकि यहाँ से ही लंबाई इसकी निकलती है। ठीक है, अभी हमने ये लगा लिया है। अब इसको हम ओपन कर लेते हैं। तो देखिए, ये खुलने के बाद में इस तरीके से दिखाई देगा। ठीक है, ये ऐसे दिखाई देगा। अब यहाँ से हम अपना टॉप पार्ट रख के देख लेते हैं। तो देखिए, ये हमारा टॉप पार्ट बिल्कुल बराबर आ रहा है। हम इससे नाप के देख रहे हैं तो ये एकदम देखिए बिल्कुल बराबर आ रहा है, ना छोटा है ना ही बड़ा है। तो इस तरीके से ये दोनों हमारे निकल चुके हैं। ये बैक का टॉप पार्ट है और गला हम आपको बुकरम पे ही सिखाएंगे इसका। अब ये बचा हुआ फैब्रिक है जो साइड और नीचे से बचा था हमने घेरा निकालने के बाद, इसमें से बाजू निकाल लेते हैं। तो इसको हम चार तह में बिछा लेंगे। ये देखिए, हमने इसको चार तह में बिछा लिया है। अभी हम क्या करेंगे, जितना हमें चौड़ाई में साढ़े आठ इंच कपड़ा चाहिए उतना लेके हम बाकी के कपड़े को अलग करके इसमें हम फ्रिल वाली बाजू निकालेंगे। तो यहाँ से देख लेते हैं, पहले हमारा यहाँ से आ रहा है साढ़े आठ इंच, तो हम यहाँ से ही निशान लगाएंगे। ये देखिए, यहाँ से आ रहा है साढ़े आठ इंच, ऊपर से कम बैठ रहा है थोड़ा सा, और इसकी लंबाई बारह इंच है, दो इंच की इसमें फ्रिल लग जाए। खुली वाली साइड से तीन इंच पे निशान लगाना है और इस तरीके से गोलाई दे देनी है बाजू की। जैसे हमने कल बाजू की वीडियो डाली है जिसमें हमने हर तरह की बाजू बताई है, और अपना मार्जिन लेके, मतलब फिटिंग का निशान लगा के दो इंच का मार्जिन लेके नीचे से कट निशान लगा के और कटिंग कर देनी है। हमने कल ही डाली है जिसमें हमने हर साइज़ की बाजू कटिंग करना सिखाया है, आप हमारी वो वाली वीडियो ज़रूर देखें। अब इस बचे हुए फैब्रिक से अभी हम फ्रिल निकालेंगे और नीचे से भी ये जो किनारे वाला पार्ट है इसको हम अलग कर देते हैं। तो ये हो गया। अभी हम क्या कर लेते हैं, फ्रंट के लिए गोलाई के लिए निशान लगा लेंगे इस पर करीबन आधा इंच पे, आधा से एक इंच तक आप लगा सकती हैं इस निशान को। अब हमने ये लगा लिया है। अब यहाँ से हम इसको अलग कर देते हैं। ये फ्रंट पार्ट में ही करना है, ओपन करके तब हमें करना होता है ये। तो अभी देखिए ये हमने कर लिया है। अभी क्या करेंगे कि इस कपड़े को बराबर करके और इसमें से हम अपनी फ्रिल के लिए कपड़ा निकालेंगे। पहले यहाँ से इसे बराबर कर लेंगे, जो एक्स्ट्रा है उसे साइड में कर देंगे। तो मुझे दो फ्रिल निकालनी है, मेरे पास एक और ऐसा ही छोटा सा कपड़ा बचा हुआ है, एक फ्रिल उसमें से और एक फ्रिल इसमें से, तो दो फ्रिल मैं निकाल दूंगी। इसकी चौड़ाई पाँच इंच होगी, ये अभी डबल है तो खोलेंगे तो पाँच इंच होगा और लंबाई में ये करीबन हमारा तीस इंच के बराबर है।
तो देखिए ये मैंने निकाल दिया है। इस तरीके से हम नीचे बॉटम पे फ्रिल लगाएंगे, बाजू के बॉटम पे। लंबाई मैं आपको फिर भी एक बार दिखाई देती हूँ। तो देखिए पाँच इंच आ रही, ढाई इंच होगी तैयार फ्रिल। तो अभी हमने दो निकाल दी हैं, ये थोड़ी ऊंची नीचे है क्योंकि हमने वो कटिंग कटिंग वाले कपड़े से ही निकाली। इसको हम जब सिलेंगे तब हम अच्छे से सेट कर लेंगे इसको। तो हमारी पूरी जो आज की कटिंग है वो कंप्लीट हो चुकी है। अगर आपको कहीं पे डाउट आ रहा है तो आप हमें कमेंट करके बताइएगा, हम उसका रिप्लाई देंगे आपको ज़रूर। और आप इसको प्लीज़ पूरा देखिएगा वीडियो को, कहीं से भी मिस मत कीजिएगा। मैं आपको सिलाई इसकी अगली वीडियो में सिखाऊंगी बहुत अच्छे तरीके से और पूरा ड्रेस पहन के भी दिखाऊंगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।